दोस्कार दोस्तों आप सभी का पॉलिटेक ने स्टेडी सेंटर में स्वागत हैं दोस्तों आज हम लॉगर्थम चैप्टर के लॉगर्थम चैप्टर के कोशन की प्रैक्टिस चल लएए और दोस्तों यह पार्ट सैकेंड है पार्ट सैकेंड इससे पहले पार्ट बना चुके देखें और लॉगर्थम की फॉल चैप्टर की वीडियो देखे तो चलिए उस्तिध करते हैं पार्ट log B base A into log C base B into log D base C into log A base D is equal to दोस्तों हमें इतना complicated सवाल दे दिये गया हमसे पूछा गया है यह किसके बरावर होगा यह हमारा किसके बरावर होगा तो दोस्तों इसे कुछ इसकार से solve करना होता है आपको कुछ property बता दें पहले कि अगर आपको लॉग log M और base N दिया है तो आपको कुछ इसे लग सकते हैं आप एसकी बेस constant मान लीजे कुछ आप मान लीजे बेस एक्स मान लीजे और आप इसे इससे इस कर से लिखा जा सकता है लॉग M ओपर वाले को ऊपर रखिए Best चेंज करिए X, डिवाइड वाइ, लॉग, नीचे वाले को नीचे रखिए लॉग N और बेस X तो दोस्तों ये इसके बराबर होता है, ये इसे इस पकार से लिखा जा सकते हैं बेस में आप कुछ भी रखिए पर दोनों में सेम रखिए तो दोस्तों आप इसे इस पकार से कनवर्ट कर सकते हैं कि उपर वाले M को उपर रखना है और बेस को नीचे ही रखना है अब चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि उपर वाले कोशन को किस पकार से करेंगे तो दोस्तों हम पहला दिया गया है लॉग B, बेस A तो दोस्तो हम इस प्रकार से लिख सकते हैं इसे लॉग उपर वाले को उपर रखते हैं बेस को हम X माने लेते हैं डिवाइड Y लॉग और नीचे वाले को नीचे रखते हैं और बेस को X माने लगते हैं तो लॉग B बेस X डिवाइड वाई लॉग A बेस X तो दोस्तो इसे प्रकार से लिखा जा सकता है इसे प्रकार से ये तीन हो मतलब लॉग C बेस B को लिख सकते हैं लॉग C बेस B को लिख सकते हैं लॉग C बेस X डिवाइड वाई लॉग B बेस X तो दोस्तो इस पकार से लिखा जा सकता है और दो और लिखते हैं दोस्तो log log d base c को लिख सकते हम log d base x divide y log c base x log c base x और आखरी है हमारा log a base d बराबर होगा log a base d बराबर होगा log a base x divide y log d base x तो दोस्तो हम चारो को इस पकार से convert करकी लिखा जा सकता है ये दोस्तो हमने log a time के फुल चैप्टर बने बताए गया है कि आपको किस पकार से लिखना होता है कई सारी theorem से बताए गई है properties बताए हैं तो जरूर देखें आप दोस्तो वीडियो को आपको एक बार में आएगा तो आप रिवीजन होता जाएगा आपके हर पार्ट के साथ तो दोस्तो आप इस पकार से लिख सकते हैं चारो यूनिट्स को अब क्या करते हैं दोस्तों इन सब को एक साथ लिख लेते हैं हैं मतलब लॉग भी बेस एकज़ा लोग को लिख सकते हैं लॉग भी बेस एक्ष को लोग वाले को नीचे ले जाएगे बेस एक्स हम लॉग लॉग बिलॉग सी बेस बी को लिख सकते हैं log c.bass x divide by log b.bass x हम log d.bass c को लिख सकते हैं log the base x divide by log .c base x और आकिरीhhh log a base d को लिख सकते हम log a base x divide by लॉग टी बेस एक्स तोो इस प्रकार से इन सब को लिखा जा सकता है कि कुछ है आप और देखंपर और में कुछ कुर्णा कैंसल लेपे आई यह अब देखिए सबसे पहलेसिय। हमक्सक्रक्रक्णत कर्ति आप ड़े ली पेस एक्स तो है अब गैसक कौहाएं तो दोस्तों इससे है गया सूल हो जा जो जायगा तो आकिर यह सारे होने का बाद हमारे क्या बचेगा ओपर विन बचेगा और नीचे भी one बचेगा तो answer हमारा आ जाएगा one तो दोस्तो answer आ चुका है हमारा one तो दोस्तो आपको इस परिकार से theorem's का use करना है properties का use करना है बड़ी साब धानी से तो दोस्तो आप दिख सकते हैं हमारा answer आ चुका है one जहां question कितना complicated था अब वहीं पर कितना सरल हो चुका है तो दोस्तो आप देखते हैं option हमें कौन सा टिक लगाना है हमार answer है 1 तो दोस्तो आप देख सकते हैं option number A, 2 आपको पता है यह गलत है option number B, 3 यह भी गलत है दोस्तो option number D, 4 यह भी गलत है और दिये गया option number C is the right answer of the question कि log B, base A, into log C, base B, into log D, base C, into log A, base D का हमारा answer होगा 1 तो दोस्तो आपको इस पकार से question solve करने है और आपको four marks असानी से मिल जाएंगे इस simple से question पर और धरना दोस्तो पूरी वीडियो देखने के लिए part 2 था इसे पहले आपने part 1 देखा और अब आएगा दोस्तो आपके लिए part 3 और आपने अभी तक फुल चैप्टर की वीडियो नहीं देखी लोग रतम की तो जरूर देखे हैं धन्यात दोस्तो पूरी वीडियो देखने के लिए जैंद चे भारत